तो यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले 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 यार मैं आप लोगों के लिए बहुत बहुत यार thanks बोलना है यार, क्योंकि यार आप लोगों ने यार इतना जल्दी यार मेरे यार चैनल पे यार सेवन थाउज़ेंड प्लस सब्सक्राइब आपने यार कर दिए, तो उसके लिए भाई यार आप लोगों के लिए बहुत बहुत thank you so much friends यार। बस यार आप इसी तरह से यार मुझे सपोर्ट करते रहो और फिर यार आप लोगों के लिए यार एक स्पेशली जल्दी यार जैसे ही यार टेन के सब्सक्राइब हो जाएगा उस दिन यार एक स्पेशल गिव अवे रहेगा, ठीक है, और एक स्पेशल सा लाइव स्ट्रीम भी रहेगा क्यू एन ए क्वेश्चन का, ठीक है। तो जल्दी से जल्द यार आप यार टेन के सब्सक्राइब भी जल्दी से कंप्लीट करा दो, ठीक है। तो यार वीडियो यार आप वीडियो के थंबनेल पे आपने तो यार देख के समझ ही गए हैं कि आज यार मेरा वीडियो यार कौन से टॉपिक पे है यहाँ पे। तो बिल्कुल आप सही सोच रहे हो यार, यहाँ पे यार मैं आपको ना बताऊँ यार कि आखिरकार यार Rubik's cube को यार कैसे यार एकदम फास्टली सॉल्व कर सकते हैं और हम अपने यार फिंगर्स tricks को हम कैसे यार इंक्रीज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे यार मैं आपको एक छोटा सा वीडियो आपको प्ले करके दिखाता हूँ कि वहाँ पे यार मैंने यार अपने finger tricks यूज करके यार मैंने आखिर cube को यार कितना जल्दी सॉल्व करके दिखाया था।
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking eyeballs. And I'm finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech 9. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow.
तो आपने यार देख लिया यार कि कैसे यार मैंने यार इतना जल्दी फटाक से यार एकदम cube को यार यू चुटकी बजाते यार मैंने सॉल्व कर दिया। तो यहाँ पे यार मैं आपको यार एकदम एडवांस बेसिक finger tricks यार आपको मैं बताऊंगा जिससे आप cube यार मेरे तरह यार आप इतना फास्टली सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो देखो यार बेसिकली आप क्या करते हो यार कि आप जब बिगनर रहते हो, जब मतलब नया नया प्लेयर रहते हो, आप जब Rubik's cube से खेलते हो तो क्या करते हो आप इस टाइप का कुछ आप टर्न करते हो या फिर शायद से आप इस उंगली से आप टर्न करते हो, ठीक है। आ, लेकिन ज़्यादा करके जहाँ तक यार मुझे पता है कुछ यार इस टाइप का ही वो लोग मतलब टर्न करते हैं, तो इसमें यार है आपको ज़्यादा टाइम लग जाता है। आप तो यार cube का होल्डिंग पोजीशन कुछ इस टाइप का रखते हो, फिर आपको कलर वलर देखना है, फिर कलर आप देख लिए, फिर आपको इधर करना है, नहीं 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 ये गलत हो गया गलत हो गया, फिर आप क्या करोगे आप लेफ्ट हैंड को भी यूज़ करोगे और राइट हैंड का भी यूज़ करोगे, मतलब दोनों हाथों को आप यूज़ करोगे आप नॉर्मल पोजीशन पे लाने के लिए। तो ये सब गलत है यार। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे finger tricks आपको यूज़ करना है, ठीक है। देखो आ, जब हम सॉल्व करते हैं cube को तो अगर आपको है एफ या एफ प्राइम करना रहता है, यानी कि फ्रंट लेयर को घुमाना रहता है किसी भी साइड को, तो क्या करना है, हमारा ये जो अंगूठा है ना, ये अंगूठा, ये अंगूठा हमें यूज करना है, ये हमारा फिंगर, ये ये वाला फिंगर हमें यूज करना है, ठीक है।
आ, तो यहाँ पे देखो यार आपको इससे आपको है ऐसे इस टाइप का कुछ टर्न करना है, जैसे आप देखो आपको इस टाइप का है, आपको है जो कि हो जाएगा एफ प्राइम हो जाएगा, ठीक है। आपको इस टाइप का टर्न करना रहता है एफ प्राइम के लिए, ठीक है। और, और जब आपको एफ करना हो तो आप ये वाला, ये जो फिंगर है इससे आप है एफ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे इस टाइप का आप एफ कर सकते हो, ठीक है। नहीं तो यार आप अगर आपको है एफ प्राइम अगर दूसरा टाइप का भी सीखना है तो आप इस वाले फिंगर से आप ये वाला जो थंब है इससे आप कर सकते हो, ठीक है, जो मतलब लाइक का शेप जैसा दिखता है। और यहाँ पे यार मतलब लाइक का जब बात आ ही गया यार, तो क्या यार आप लोग यार इस वीडियो पे यार कम से कम मिनिमम यार 50 लाइक्स क्या कंप्लीट कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। चलो देखते हैं यार आखिर क्या आप लोग यार 50 लाइक्स इस वीडियो पे ला सकते हो या नहीं ला सकते हो, चलो देखते हैं। तो ये वाला फिंगर आप यूज कर सकते हो, ठीक है, आप एफ प्राइम करने के लिए, यानी कि कुछ इस टाइप का आप एफ प्राइम कर सकते हो, ठीक है। और आपको है फिर एफ करना है तो आप इस वाले फिंगर से, ये वाला फिंगर से आप यूज कुछ इस टाइप का आप मूव कर सकते हो, ठीक है। और जब आपको आर करना है तो आपका यार तो आप जो होल्डिंग पोजीशन रहेगा उस टाइप का ही आपको करना है। तो यहाँ पे आप ऐसे are to are या आर आ, या फिर are to आप इस टाइप का आप कर सकते हो, ठीक है। और आर प्राइम करना है तो वही ऐसे पकड़ना है, आप जो भी होल्डिंग पोजीशन रहेगा उसी टाइप को आपको पकड़ के आपको ऐसे दो बार नीचे यानी कि आर प्राइम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आर प्राइम हो जाएगा इस टाइप का। नहीं तो अगर आपको ऐसा कुछ कंफर्ट नहीं लग रहा है तो आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे होल्डिंग पोजीशन रहेगा तो आप इससे भी आप यूज कर सकते हो, ठीक है। आप मतलब कि लेफ्ट हैंड को आप इस बार लेफ्ट हैंड में पकड़ लो क्यूब, और ये वाला जो फिंगर है ये वाला फिंगर आप इससे आप पीछे के लेयर को आप इस टाइप का कुछ मूव कर सकते हो, ठीक है। और ये हो गया हमारा आर प्राइम. और आर करना है तो आप राइट हैंड का यूज कर सकते हो यहाँ पे ऐसे घुमाने के लिए, ठीक है। ये हो गया। अब हम ऊपर की लेयर को बात करें, ऊपर के लेयर को कैसे घुमाएंगे तो हम अपना ये जो ये दोनों फिंगर्स हैं, ये दोनों फिंगर्स को हम यूज कर सकते हैं आराम से। होल्डिंग पोजीशन आपको कुछ इस टाइप का पकड़ लेना है, ठीक है। पीछे में ये जो आपका छोटी वाली फिंगर है आपको इस नीचे वाले लेयर में यहाँ पे आपको रखना है। और जो आपके रिंग फिंगर होते हैं यानी कि ये वाला फिंगर है, ये वाला फिंगर आपको इधर सेकेंड लेयर पे रखना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे सेकेंड लेयर पे रखना है। वही हमारा जो लेफ्ट हैंड है, लेफ्ट हैंड को भी ऐसी टाइप का होल्डिंग पोजीशन यहाँ पे रख लेना है, ठीक है। और ये देखो ये है हमारी यार एकदम मेन होल्डिंग पोजीशन की आपको इस टाइप का क्यूब को पकड़ना रहता है। इसलिए बोल रहा हूँ वीडियो जरूर से लास्ट तक देखना, ठीक है, तभी आपको एकदम पूरा अच्छे से समझ आएगा। होल्डिंग पोजीशन है, अगर जब भी आप सॉल्व कर रहे होते हो क्यूब को तो आपको हमेशा होल्डिंग पोजीशन कुछ इस टाइप का पकड़ना है। आपका राइट हैंड थंब ये यहाँ पे रखना है। ये जो यहाँ पे होल देख लो, ये यहाँ पे ये जो छोटा सा गैप है यहाँ पे आपको अपना फिंगर रखना है इन इन या ताकि कि यहाँ पे जो चार पीसेस है, यहाँ पे ये जो चार पीसेस है इन चारों पीसेस के बीच में रहे और आपका लेफ्ट हैंड वाला फिंगर भी यहाँ पे चारों पीसेस में ऐसे रहे।
और फिर आपको जो छोटी वाली फिंगर है आपको नीचे वाले इधर के लेयर में रखना है और आपको रिंग फिंगर है जो इधर मिडिल लेयर में रखना है। और इधर ही लेफ़्ट हैंड में भी आपको इसी टाइप का रख देना है, ठीक है, यहाँ पे हो गया। तो ये है हमारी यार एकदम एग्जैक्ट वाली होल्डिंग पोजीशन, ठीक है, ताकि ये हमारा ये दोनों फिंगर है जो कि आराम से मतलब फ्रीली मूव कर सके, ठीक है। तो जब आपको ऊपर वाले लेयर को घुमाना है एक बार तो आप इस टाइप का यूज कर सकते हो, ठीक है, ये वाला फिंगर का। लेकिन अगर आपको यार दो बार घुमाने रहता है तो आप क्या करो, आप <clears throat> पहले इस फिंगर का यूज करो, फिर आपका जो मिडिल फिंगर है आप इसको ऐसे आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे फास्ट, यहाँ पे देख सकते हो मैं कितना फास्टली यार टर्न कर सकता हूँ, ठीक है। आ, ये हो गया, ठीक है। और जब आपको यू प्राइम करना है तो आप लेफ्ट हैंड का इस वाले फिंगर से यूज कर सकते हो, इन दोनों फिंगर्स का, ठीक है। यहाँ पे देख ही सकते हो यार, ठीक है, ये हो गया। और जब हमारा पीछे की बात करें तो जब पीछे मतलब यानी कि पीछे का लेयर को अगर आपको घुमाना है तो फिर आपको होल्डिंग पोजीशन थोड़ा सा चेंज कर लेना है। फिर आपको यहाँ पे ये दोनों फिंगर्स को आपको होल्डिंग पोजीशन इस टाइप का रख लेना है। फिर ये जो तीनों फिंगर्स है इन तीनों फिंगर्स का आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे इस वाले फिंगर से भी यूज कर सकते हो, नहीं तो यार आपका यार छोटा उंगली भी है इससे भी आप यूज कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपको पीछे करना है मतलब कि आपको उल्टा मुँह से लगाना है यानी कि आपको बी करना है तो क्या करना है, यही रिंग फिंगर या मिडिल फिंगर आप यूज कर सकते हो कुछ इस टाइप का, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो इस टाइप का आप कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे इस टाइप का आप कर सकते हो पीछे की साइड में। और जब आपको घुमाना है मतलब राइट साइड की ओर टर्न करना है तो आप इन दोनों फिंगर्स को आप आराम से ऐसे you easily आप घुमा सकते हो, ठीक है। यहाँ पे ये हो गया। और जब हमारा यार आपको फिर ऑपोजिट टर्न करना रहता है तो आप लेफ्ट हैंड को फिर इस टाइप का फिर से पकड़ लो और फिर इन दोनों फिंगर्स को आप यू ऐसे यूज कर सकते हो, ठीक है। ये हो गया, ठीक है। यहाँ पे अब ये हो गया। अब हम बात कर लेते हैं यार हमारे लेफ्ट हैंड में। तो लेफ्ट हैंड को तो यार मैंने बता दिया कि आपको लेफ्ट हैंड से लेफ्ट हैंड लेफ्ट साइड का आपको मूव करना है। जब हमारा बात करता है नीचे की साइड का यार नीचे का जो डी है तो आप यार इस टाइप का कुछ कर सकते हो टर्निंग, ठीक है। आ, वही मतलब होल्डिंग पोजीशन आपको क्या करना है, ये दोनों थंब को आपको इस मिडिल वाले पीस में रख लेना है, यहाँ पे इन दोनों ऐसा होल्डिंग पोजीशन रख लेना है। फिर यार आपको मैंने बताया था कि ये जो आपका रिंग मिडिल फिंगर और ये रिंग फिंगर आपको काम आएगी, जो कि आपको फ्रीली हमेशा देखो यार फ्रेंड्स रिंग फिंगर और ये दोनों और ये मिडिल फिंगर ये दोनों आपको है हमेशा फ्रीली रखना है, ठीक है। यहाँ पे होल्डिंग पोजीशन ऐसे पकड़ लें, फिर आपको है रिंग फिंगर से आपको एक बार टर्न करना है, डबल टर्न करना है तो आप मिडिल फिंगर का यूज कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है, ऐसे। और यहीं पे आप लेफ्ट हैंड से भी आप कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमारा आ, ये देख सकते हो यहाँ पे मैं रिंग फिंगर और मिडिल फिंगर से आप टर्न करके दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है। ये हो गया।
और जब ये सेंटर पीस की बात करें तो यार आप मिडिल फिंगर आप यूज़ कर सकते हो। सेंटर पीस को आप कैसे करना है, ऊपर के लेयर को आपको ऊपर ये दोनों उंगलियों से आपको ऊपर पकड़ना है और आपको कुछ इस टाइप का टर्न करना रहता है, ठीक है। मिडिल फिंगर से आप जैसे वीडियो में देख सकते हो, इस ये रहे हमारे यार कुछ एडवांस finger tricks यार, ठीक है। तो यार चैनल पे नहीं हो तो यार जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो यार लाइक जरूर से कर देना। और हाँ, आप भूलना मत, आपको 50 लाइक कम से कम करना है करना है इस वीडियो को, ठीक है।